Kahani Kursi Ki में अब बात 15 अगस्त की। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले से क्या कहेंगे, हर कोई जानना चाहता है। ये प्रधानमंत्री का लोकसभा चुनाव से पहले का आखिरी भाषण है। संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर narendra modi 133 मिनट में जो पॉलिटिकल बातें करनी थी वो भी कर चुके हैं, जिसको जो जवाब देना था वो दे चुके हैं। 15 अगस्त का मौका वैसे भी वो होता नहीं है। सवाल यह है कि प्रधानमंत्री के भाषण में इस बार क्या क्या खास बातें जो हैं वो हो सकती हैं। क्या ये कोई चुनावी भाषण होगा या Politics से बिल्कुल अलग रखकर narendra modi कोई नई बात कहने जा रहे हैं? उनके भाषण में हर बार एक जो संकल्प दिखाई देता है, भविष्य की बात दिखाई देता है, क्या उस भाषण में भी होगी? ये तो एक बात हुई, लेकिन आपको हम बताना चाहते हैं कि विपक्ष अभी उनके भाषण से पहले क्या क्या टिप्पणियां कर रहा है। जयराम रमेश, कांग्रेस पार्टी के नेता, उन्होंने ट्वीट किया। दरअसल उनसे पहले किसी एक व्यक्ति ने ट्वीट कर रखा था, ये कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए व्यक्ति हैं। उन्होंने लिखा था कि मौसम विभाग की चेतावनी, 15 अगस्त को लाल किले पर मूसलाधार झूठ बरस सकता है। इस पर जयराम रमेश ने जवाब दिया, जरूर बरसेगा, जमकर बरसेगा, आखिरी मौका जो है लाल किले से झूठ की बरसात होगी। आखिरी मौका, ये जयराम रमेश कह रहे हैं, लाल किले से प्रधानमंत्री के बोलने का है। यही बात तृणमूल कांग्रेस के नेता फिरहाद हकीम, ममता बनर्जी के बहुत खास और करीबी नेता हैं फिरहाद हकीम, बॉबी हकीम के नाम से इनको वहां पर जाना जाता है, कोलकाता के मेयर हैं। यही बात उन्होंने भी कही और उनका कहने का अंदाज थोड़ा अलग था। उन्होंने कहा कि लाल किले से 2023 में आखिरी बार कोई दाढ़ी वाला व्यक्ति वो तिरंगा फहराएगा, 2024 में ऐसा नहीं होने जा रहा। जयराम रमेश का आपने ये ट्वीट देख लिया है, अब देखिए जरा फिरहाद हकीम की बात। फिरहाद हकीम का बयान हम अब निकाल करके रखते हैं, आपको सुनाते हैं, लेकिन अच्छा सुन, अब आ चुका बयान, सुनिए।
कुणाल घोषेर কথা ধরে বলি, পরে এবার শেষবারের জন্য দাঁড়িয়ালা মুখটাকে আমরা লাল কেল্লায় দেখব। পরের বার আর লাল কেল্লায় দাঁড়িয়ালা আর বক্তব্য রাখবে না মিত্র, আর হবে না। ভারতবর্ষকে ডুবিয়ে দিয়েছ।
तो उन्होंने कुछ उसमें ऐसा कुछ छोड़ा नहीं है कि किसी को संशय कोई रहे कि किसकी बात कर रहे हैं। दाढ़ी वाला व्यक्ति और मित्रों भी कह करके सुना दिया है। और आखिरी भाषण, जयराम रमेश भी कह रहे हैं आखिरी भाषण है लाल किले से।
नहीं, मुझे तो कुछ कुछ लग रहा है rahul gandhi के खिलाफ षड्यंत्र। पहले लालू प्रसाद यादव ने कहा कि जो शादीशुदा नहीं है उसको प्रधानमंत्री आवास में नहीं जाना चाहिए, प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए। अब दाढ़ी वाला कह रहे हैं, rahul gandhi भी दाढ़ी रखते हैं, लेकिन निशाना उनका प्रधानमंत्री है, इसमें कोई शक नहीं है। ये इन लोगों की इच्छा है कि ये आखिरी हो।
लेकिन ये तो तय मतदाता करेगा कि आखिरी होगा कि इसके बाद अभी कितनी बार और होगा। तो इसलिए इच्छा से तो जो है, इनकी इच्छा से तो तय नहीं होना है कि ये भाषण आखिरी होगा या इसके बाद भी चलेगा। इस तरह की बातें कह के आप एक तरह से मतदाता को चिढ़ा रहे हैं। जो उसका फैसला है, जो उसका अधिकार है, उसको आप हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। और इससे ये भी पता चलता है कि 10 साल होने जा रहे हैं, अभी तक आप इस मैंडेट को स्वीकार नहीं कर पाए। आपको लगता है कि वो मतलब एक सज्जन तो कह रहे हैं राक्षस है जो वोट देते हैं, और लगता है कि पहली बार जब 14 में जीते तो लगा कि गलती कर दी मतदाताओं ने, 2019 में जीते तो ये लगा कि ये केवल जो है बालाकोट की वजह से जीत गए, नहीं तो चुनाव तो हार गए।
हाँ, नहीं, आज भी यही कहती है कांग्रेस पार्टी, विपक्ष यही कहता है बालाकोट नहीं होता तो 19 में नहीं जीतती बीजेपी।
हाँ, यही कहते हैं वो एक ही मुद्दा। हाँ बिल्कुल। तो उनके पास कोई ना कोई इस बात, कोई तर्क, कोई बहाना ये है कि इनको मैंडेट नहीं मिला असल में, ये कुछ गड़बड़ है, स्वाभाविक नहीं।
हाँ, मतलब 14 में झूठ बोल के आ गए कि माहौल बना के कि इतना करप्शन है, इतने स्कैम है, और 19 में बालाकोट की वजह से आ गए।
हाँ हाँ, उसकी वजह से आ गए, 19 में बालाकोट की वजह से आ गए। तो अब सवाल यह है कि जनता इतनी, मतदाता इतना बेवकूफ़ नहीं है। इस देश का मतदाता, मैं तो मानता हूं जो राजनेता हैं, राजनीतिक पंडित हैं, विश्लेषक हैं, उन सबसे ज़्यादा समझदार है। आप देखिए वो कैसे बदलता है राजनीति को। उसने 30 साल आजमाया गठबंधन की राजनीति को केंद्र में, और एक दिन कहा कि अब बस। उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में 25-30 साल तक जो है वो रीजनल पार्टीज को आजमाता रहा, पहले गठबंधन में किसी को बहुमत न देकर, फिर तय किया 2007 में कि नहीं, जिसको देंगे उसको पूरा बहुमत देंगे। 7 में, 12 में, 17 में, 22 में। तो ये फैसला, ये ट्रेनिंग किसी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं दी, मतदाता ने तय किया कि नहीं अब बहुत हो गया। उसने गठबंधन सरकारों का दौर देखा जो 25-30 साल, उसमें लगा किसी उस समय कांग्रेस का वर्चस्व लंबे समय से था, तो लगा कि एक पार्टी का वर्चस्व ठीक नहीं है, तो गठबंधन की सरकार बनने लगी।
जी।
फिर लगा गठबंधन की सरकार से नुकसान हो रहा है, तो बदल दिया, मैंडेट पूरा जिसको मिलेगा,
अब इस बार विपक्ष की सारी कोशिश फिर गठबंधन के दौर में ले जाने की है।
हाँ फिर ले जाने की। ये मतलब ये कोशिश जो है वो मतदाता का जो मिजाज है, उसकी जो सोच है, उसके खिलाफ है।
ठीक, अभी आपको एक बयान और सुनाते हैं हम अभी। असदुद्दीन ओवैसी, आज दरअसल ये भी हुआ है, उनका जो दिल्ली में घर है उस पर पत्थर किसी ने चला दिया। एक बार पहले भी ये हुआ था, उनके घर के ऊपर किसी ने पत्थर फेंक दिया था। इस बार भी उनके दरवाजे का कांच टूट गया है, उस पर पुलिस गई है, वहाँ बाहर सिक्योरिटी वगैरह बढ़ा दी गई है। पिछली बार भी ऐसा हुआ था। और उनके खैर उनके वो बार जब वो ये कहते हैं कि मुझे कोई टारगेट कर रहा है या ऐसा कोई हमला होता है तो उनकी चिंता गलत भी नहीं, क्योंकि उनके ऊपर एक बार गोली भी चल चुकी है। तो ये वो सिक्योरिटी के लिहाज से मामला ठीक है, ये बात सही है कि उनको पूरी सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, लेकिन वो नाराज़ हैं इस बात से। और उन्होंने अब 15 अगस्त से पहले अब वो पीसी कर रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि narendra modi को चुनौती देते हुए हिम्मत है अगर narendra modi तो लाल किले से मुसलमानों पर हो रहे हमले और कश्मीर में जो हिंदुओं की टारगेट किलिंग हो रही है उस पर बात करें।
अगर प्रधानमंत्री को भारत के मुसलमानों से थोड़ी सी मोहब्बत होगी तो देश के प्रधानमंत्री से मैं उम्मीद करता हूं कि क्योंकि वो हमारे देश के प्रधानमंत्री है, वो कल लाल किले से ये जो टारगेटेड वायलेंस किया जा रहा है उसको कंडेम करेंगे। प्रधानमंत्री से उम्मीद करेंगे कि प्रधानमंत्री कल खड़े होकर कहेंगे कि जिस तरीके से एक रिलीजन को टारगेट किया जा रहा है उसका मैं कंडेम करता हूं, चाहे वो रेल में वो आतंकवादी का वाकया हो या फिर जो वायलेंस हो रहा है, वायलेंस को कंडेम करिए, प्रधानमंत्री वायलेंस को कंडेम करिए ना।
वो चाह रहे हैं कि मुसलमानों के खिलाफ देश में जो भी कुछ माहौल है, जो उनका कहना है टारगेटेड अटैक है, धर्म के ऊपर भी, इस्लाम के ऊपर भी और मुसलमानों के ऊपर। रेल में अभी जो ट्रेन में एक पुलिस वाले ने हत्याएं की, 4 हत्याएं की, उसका भी वो हवाला दे रहे थे। प्रधानमंत्री को इस पर बोलना चाहिए, संदेश देना चाहिए।
नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं ओवैसी जी कि अगर प्रधानमंत्री जी को कुछ लगेगा तो उसको जरूर बोलना चाहिए और वो बोलते हैं। मुझे ध्यान में नहीं आता कोई ऐसा वाकया कि किसी भी महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण मसले पर जब उनको गौरक्षा के नाम पर कुछ लोग ऐसा लगा कि वो गलत कर रहे हैं तो उसको बोलने में प्रधानमंत्री ने हिचक नहीं दिखाई। लेकिन अभी वो क्या बोलेंगे, अभी वो क्या बोलेंगे कि एक हिंदू शोभा यात्रा जा रही थी, उस पर मुसलमान इलाके में मुसलमानों ने मिलकर पत्थरबाजी कर दी और इस तरह से लोगों की जान ले ली। ये बोलना चाहिए क्या? मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री को नहीं बोलना चाहिए, लेकिन लाल किले से वो ये बोलेंगे जरूर। इस वक्त देश में जो केरोसिन फैलाई गई है, और इसको ओवैसी जी याद रखें, मुझे पूरा भरोसा है कि इस बार प्रधानमंत्री के लाल किले के भाषण में उनकी अपनी जो, जिसको वो कहते हैं कि एक डेवलपमेंट पॉलिटिक्स है, लोगों के सोसाइटी के अपलिफ्टमेंट की बात है, जिसमें वो कहते हैं कि हमने ये तय किया और ये हासिल कर लिया, वो बताएंगे सब कुछ। देश कैसे दुनिया का नेतृत्व करने जा रहा है वो बताएंगे, क्योंकि अमृत काल का वक्त है। लेकिन ये भी वो जरूर बताएंगे, उसका भले एक दो लाइन में जिक्र हो, कि किस तरह से इस देश में, उसमें विपक्षी दल भी शामिल हैं जो केरोसिन छिड़कने का काम कर रहे हैं। देश को एक आवाज में बोलना चाहिए, ये करने से बचना चाहिए। ये वक्त हमारा है, इसका हम उपयोग करके दुनिया की महाशक्ति बन सकते हैं।
क्या लाल किले के भाषण में आपको लगता है देवेंद्र, और क्या पहले रहा है कोई पॉलिटिकल एंगल या पॉलिटिकल एस्पेक्ट प्रधानमंत्री के भाषण में?
बिल्कुल नहीं सर। अब और प्रधानमंत्री narendra modi के नज़रिए से देखें और उन बातचीत से जो समझ में आता है, उनकी जो पर्सनैलिटी या जो उनका जो थिंकिंग रहता है सौरभ, पॉजिटिव मौके पे वो बहुत अलग तरीके से उसे देखते हैं। और देश में किसी राजनीतिक विश्लेषक, विपक्ष के नेता या बीजेपी के किसी कार्यकर्ता या नेता के अंदर कोई भ्रम हो सकता है 2024 को लेके, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात करें तो उनके अंदर बिल्कुल भी ये भ्रम नहीं है, उनके अंदर बिल्कुल भी ये चिंता की एक भी लकीर नज़र नहीं आती कि 2024 में नतीजा उनके पक्ष में रहेगा, इस बात को लेके शक या शुबा हो। पिछले दिनों जब उन्होंने बीजेपी पार्लियामेंट्री पार्टी की बैठक की थी सौरभ, ये लास्ट बैठक थी बीजेपी पार्लियामेंट्री पार्टी की संसद में, उसमें उनका लाइन था जैसे 2024 में हम लोग जीत के आएंगे और हमारी अगली सरकार बनेगी तो रेलवे को लेके किसी भी सांसद के अंदर कोई शिकायत नहीं रहेगी उस 5 साल में। मतलब पीएम मोदी को ये कोई भ्रम ही नहीं है कि 2024 में हम नहीं आ रहे हैं।
ये वो जो बार बार जो कहते हैं पब्लिक फंक्शंस में कि मैं तीसरा टर्म मेरा आएगा तो हम तीसरी बड़ी महाशक्ति बनेंगे, सब ये सब बातें केवल कहने की नहीं है।
बिल्कुल नहीं सौरभ, उनको बखूबी मालूम है और उस हिसाब से वो टारगेट भी सेट करते हैं। और उसके लिए आप देखेंगे तो जो उनके इंस्ट्रक्शन होते हैं ना बहुत सारे अधिकारियों के, उसमें कुछ स्कीम का नाम मैं आपको बताऊंगी, कुछ चीज़ों को लेके जब उनसे कहा गया तब पीएम मोदी ने यह कहा कि अभी की जो इकॉनमी है इसके हिसाब से ये कदम अभी उठाना ठीक नहीं रहेगा, इसको अगले साल जब जीत के आते हैं तो उस समय ये करेंगे, अगले जून के बाद।
अच्छा
और बाकायदा मतलब कुछ चीज़ें ऐसी थी जो कि बजट में डिमांड की गई थी उस प्रोजेक्ट के बजट के लिए, पीएम मोदी ने उसको अगले साल के लिए टाला है। तो उनको बखूबी मालूम है कि उनके साथ क्या होने जा रहा है 2024 के लोकसभा चुनाव में जब जनता की अदालत में जाएंगे। रह गई बात स्वतंत्रता दिवस के मौके पे, तो उसमें दो चीज़ें आप देखें तो बहुत खास है। पहली बार इस तरह का जो कार्यक्रम हो रहा है तो जिसमें जन भागीदारी का जो फोकस दिख रहा है, आप अंदाज़ा लगाएं कि 1800 गेस्ट ऐसे हैं जिनके बारे में कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि स्वतंत्रता दिवस के मौके पर इन लोगों को मेहमान बनाया जाएगा, चाहे वो आपके श्रमजीवी हों, नर्सेज हों या कृषक हों, या फिर आपके जो वाइब्रेंट विलेज, जो बॉर्डर एरिया के जो विलेज हैं वहाँ के जो सरपंच हों, इस तरह के लोगों को लाकर वो अपने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर वहाँ पे लाल किले में उनको मेहमान बना रहे हैं। तो जन भागीदारी पर उनका बहुत बड़ा फोकस है। दूसरा फोकस, बार बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने हाल के बैठकों में ये कह रहे हैं कि आपको 2047 तक का सोचना है, क्योंकि अब अमृतकाल शुरू होने जा रहा है, उसके बाद आप इसका तो 2 साल जो पूरा हो गया, तो उसके हिसाब से आगे का टारगेट क्या होना चाहिए, देशवासियों को कैसे होने चाहिए, इन सारी चीज़ों पे उनका पूरा फोकस रहेगा। सोर्सेज हमें बताते हैं कि कल भी एक लंबी स्पीच देखने को मिलेगी 80 से 85 मिनट तक, और उसमें बहुत विस्तार से वो बताएंगे कि देश को अगर 2047 तक किस रूप में वो देख रहे हैं, हमारी इकॉनमी कैसी होनी चाहिए।
अच्छा,
और जाहिर तौर पे जब देश की बात होगी तो उसमें एकता का मैसेज तो उनका रहता ही रहता है। कोई पॉलिटिकल बात करेंगे इसकी कोई संभावना नहीं।
ये बाकी बातें कि जो आपने बताई हैं अभी, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है और इस पर हमको और बात करनी चाहिए प्रदीप जी कि कोई नेता, कोई भी सरकार होती है, मुझे नहीं लगता कि आप बहुत दूर का सोच करके कुछ करते होंगे, या अगर ऐसी ऐसी बात है तो आप बताइएगा। भाई आप मैंडेट आपका 5 साल का है, आप आते हैं, आप अपनी तरफ से सरकार चलाते हैं, कोशिश करते हैं। ये सरकार जो काम कर रही है, 370 का काम किया हो, कहते हैं बार बार चुनौती देती है सरकार बीजेपी कि कोई हटा करके दिखाए या क्लेम करे कि हम सरकार में आएंगे तो हम 370 हटा देंगे।
अब ये जो आईपीसी और सीआरपीसी का जो बिल लेकर के आई है, ये 150 साल से जो हमारे यहाँ व्यवस्था चल रही थी उसको बदला जा रहा है। तो आप ये काम कोई 10, 20, 50 साल के लिए नहीं कर रहे हैं, ये फिर आप लंबे वक्त के लिए, भारत के लंबे कालखंड के लिए आप करने जा रहे हैं। तो ये सारे वो काम हैं जो आप ये मान के चल रहे हैं कि इनका भारत के भविष्य पर एक दूरगामी परिणाम पड़ेगा।
संसद के भाषण में उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा ही, अविश्वास प्रस्ताव का जवाब देते हुए कहा कि ये हम ऐसे कालखंड में हैं, इसके महत्व को समझिए। इस समय जो परिवर्तन हो रहे हैं उनका प्रभाव 1000 साल तक रहेगा। तो आप देखिए सोच कहाँ तक है। वो अपने जो 5 साल की जो जनादेश मिला है, जो मतदाता की ओर से जो सीमा है 5 साल की, उससे आगे की सोच रहे हैं। ये नहीं सोच रहे हैं कि हम आएंगे नहीं, अगर नहीं भी आएंगे तो हम ऐसा काम करके जाएं कि जो आए उसको रोक ना पाए। और काम भी किस तरह के कि प्लानिंग अगर आप कर रहे हैं, चाहे टाउन प्लानिंग हो, चाहे किसी और क्षेत्र में हो, आप चाहे आप सोलर एनर्जी की बात कर लीजिए, ग्रीन एनर्जी की बात कीजिए, इन सारे क्षेत्रों में सोच ये है कि भारत को हमको, जो देवेंद्र ने कहा 2047, तो ये जो सोच है कि लंबे समय के लिए प्लान करें, ऐसा नहीं कि आज प्लान किया, 3 साल बाद वो जो है समस्या फिर से पैदा हो गई कि वो जो जिस तरह का बॉटलनेक था पहले वही फिर पैदा हो गया। तो उनकी सोच बड़ी है कि सपना बड़ा देखो। बुलेट ट्रेन, बहुत से लोगों ने सवाल उठाया कि बुलेट ट्रेन क्यों होनी चाहिए, रिजर्वेशन नहीं मिलता है, ये ट्रेन की ये कमी, वो 20 कमियां गिनाई। उन्होंने कहा बड़ा सपना देखेंगे, उसका एक मैसेज जाता है, महत्वाकांक्षी होता है देश, समाज की महत्वाकांक्षा बढ़ती है, तो उस तरह से फिर उसका प्रयास भी बढ़ता है, उसका क्यूमुलेटिव असर जो है वो देश के विकास पर पड़ता है, समाज के विकास पर पड़ता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो इस थ्योरी को जो सनातन संस्कृति का हिस्सा है कि राज्य सब कुछ नहीं है, जब तक जन भागीदारी नहीं होगी, जब तक समाज का योगदान नहीं होगा, तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे।
जी।
तो दोनों को मिलकर चलना पड़ेगा।
ये कहीं सोच में कहीं भी कहीं अड़चन इस बात की नहीं है कि ये सरकार कब तक रहेगी, अगली बार चुनाव में क्या होगा, मतलब आप उससे ऊपर, उससे परे जाकर के सोच रहे हैं।
नहीं, मुझे लगता है कि narendra modi को जो भी गुजरात से जानता है वो ये बहुत अच्छे से समझता है कि narendra modi जब योजना बनाते हैं तो वो अपने चुनावी कालखंड के लिहाज से नहीं बनाते। जब गिफ्ट सिटी गुजरात में प्लान हुई थी गांधीनगर में, तो हर कोई कह रहा था अरे भाई क्यों सिंगापुर, हांगकांग और दुनिया के दूसरे ऐसे देश छोड़कर सारी फिनटेक कंपनियां यहाँ चली आएंगी।
कैसे वो फाइनेंशियल हब हो सकता है। अब आज की तारीख में जो सूरत में दुनिया का सबसे बड़ा, यानी ऐसा कोई कमर्शियल स्पेस है ही नहीं है, पेंटागन भी इससे छोटा हो गया, वो यहां बनेगा, ये किसने कल्पना की होगी। और ऐसी ढेर सारी योजनाएं आपको गुजरात में दिखती हैं। जब हम देश के तौर पर देखते हैं तो ये सिर्फ बुलेट ट्रेन का मसला नहीं है, आप पूरे रेलवे के ढांचे को बदलते हुए देखिए। हर कोई कहता था कि अरे इसकी अभी क्या जरूरत है, और ये जो टिकट और ये सारी चीजें लोग कहते हैं, लेकिन आज ये भी सच है कि बहुत से रूट्स पर टिकट की अवेलेबिलिटी कई गुना बढ़ गई। क्योंकि पहले क्या था, आपको पॉलिटिकल लिहाज से ट्रेन चलाना था, आज आप वाइबिलिटी के लिहाज से ट्रेन चलाते हैं। किसी सांसद में साहस नहीं कि अपने लिहाज से कहे कि हमारे लिए ट्रेन चलाओ। तो जब आप ये माहौल तैयार कर लेते हैं तभी आप आगे का सोच पाते हैं, आगे कर पाते हैं, और वो होता हुआ दिख रहा है।
एक फाइनल कमेंट देवेंद्र
सौरभ, एक चीज़ मैं और आपको बताऊं कि जो पिछली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक हुई थी प्रगति मैदान में, आपको ध्यान होगा, उस बैठक को मीडिया के सामने नहीं रखा गया, ना ही ब्रीफ किया गया, ना ही कोई चीज़ उसमें शेयर किया गया कि क्या बैठक हुई थी।
जी।
उस बैठक में बाकायदा प्रेजेंटेशन हुआ था उन मंत्रियों के सामने कि 2047 का भारत कैसा होगा, और उसके लिए अलग अलग स्टेजेस थे कि 2030 में कैसा, 35 में कैसा, इस तरह से करके बताया गया था।
अच्छा,
और उसके लिए आपको क्या करना है ये भी बताया गया था कि मौजूदा समय में आप अगर अपना मंत्रिमंडल संभाल रहे हैं तो उसमें कौन कौन से कदम आपको ऐसे उठाने हैं ताकि 2047 का जो टारगेट है उसे पूरा किया जा सके। और ये किसी पब्लिक डोमेन के लिए नहीं था।
नहीं, एक आखिरी बात कह दें।
यानी ये बहुत बड़ी बात है, ये सोच दर्शाता है।
नहीं, सोच काम, जैसे मान लीजिए कि एक प्रोजेक्ट है 4 साल में पूरा होना है, तो उसकी आपको डेडलाइन इस तरह से बनानी होगी 6 महीने में कहाँ पहुँचेंगे, 1 साल में कहाँ पहुँचेंगे, और 6 महीने बाद रिव्यू करते हैं कि यहाँ पहुँचना था क्यों नहीं पहुँचे।
और बाहर ही अंदाजा लगाया जाता था सौरभ कि सबको ये अंदाजा लगा रहा है कि अगले साल चुनाव होने हैं, हो सकता है मंत्रिमंडल फेरबदल हो या तमाम तरह की बातें हो सकती थी, जबकि अंदर हकीकत कुछ और थी, प्लानिंग कुछ और कर रहे थे प्रधानमंत्री मोदी।
ये बड़ी बात जो भी देवेंद्र ने बताई, 2047 तक विकसित भारत बनाने का जो बात प्रधानमंत्री कहते हैं, उसके वो केवल एक कोरा बयान नहीं है या केवल एक खाली संकल्प भी नहीं है कि हम कोशिश करें, प्रयास करेंगे इसके लिए, बाकायदा रोड मैप भी है जिसकी चर्चा अभी देवेंद्र ने की। वो उसको आप छू पाते हैं, वो हम कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, ये तो देश के प्रयास से पता चलेगा, लेकिन सोच कैसी है ये जरूर पता चलता है। बहुत शुक्रिया प्रदीप जी, हर्षवर्धन जी, देवेंद्र, आपका आज kahani kursi ki में आने शामिल होने के लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।